Hello civil engineers, welcome back to our channel civil engineer FBH। तो दोस्तों जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम ट्रसेस के बारे में डिस्कस करेंगे और जो हमारे पास मेथड होता है मेथड ऑफ जॉइंट्स, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक क्वेश्चन है, हम सीधा ही क्वेश्चन पे जाएंगे, क्वेश्चन से ही हम डिस्कस करेंगे कि हम कैसे मेथड ऑफ जॉइंट्स सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर है हमारे पास determine the forces in all the members of truss as shown in figure. यहाँ पर एक फिगर हमारे पास दी हुई है, डायग्राम दी हुई है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि लोड्स भी लग रहे हैं, डिफरेंट लोड्स लग रहे हैं, और यहाँ पर एक ट्रस है जिसके दो सपोर्ट्स है, एक हिंज्ड सपोर्ट है यहाँ पर और एक सिंपली सपोर्टेड एक साइड से है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, पहला ही जो स्टेप फर्स्ट होता है हमारे पास, स्टेप फर्स्ट हमें सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट करनी होती है। ये जो रिएक्शंस है यहाँ पर और यहाँ पर जो रिएक्शंस लगेंगी वो हमें फाइंड आउट करनी होती है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर अगर आप हिंज्ड सपोर्ट देखोगे तो यहाँ पर पॉइंट ए है हमारे पास, तो हम आर ए यहाँ पर रिएक्शन ए मानेंगे और ये हमारे पास डी है तो यहाँ पर हमारे पास आर डी होगा रिएक्शन। और हिंज्ड सपोर्ट जो है हमारे पास वहाँ पर हॉरिजॉन्टल भी लगेगा, तो यहाँ पर हम एच ए इसका नाम देंगे, एच ए हम इसका नाम देंगे। अब हमें क्या करना होता है, हमें करना होता है summation of vertical forces is equal to zero. मतलब कि जितने भी वर्टिकल फोर्सेस होती हैं वो हमें ज़ीरो करनी होती है। मतलब कि जितने नीचे की तरफ लोड लग रहे हैं, जितने लोड नीचे की तरफ लग रहे हैं, एक 40 किलो न्यूटन, 50 और 60, ये इक्वल होंगे जितने भी लोड ऊपर की तरफ लग रहे हैं, मतलब कि आर डी और आर ए के बराबर। ऊपर वाले लोड है, ऊपर की तरफ जो लग रहे हैं वो आर ए आर डी लग रहा है और नीचे की तरफ जो है 50, 40 और 60 लग रहा है। मतलब कि ऊपर की तरफ जो लग रहे हैं R A plus R D ये होंगे इक्वल टू जो नीचे की तरफ लग रहे हैं। नीचे की तरफ लग रहे हैं 40 किलो न्यूटन, 50 किलो न्यूटन और 60 किलो न्यूटन। तो 40, 50 और 60, मतलब कि 40 kilo newton plus 50 kilo newton plus 60 kilo newton. तो R A plus R D हमारे पास इक्वल आ जाएगा 60, 40, 100, 150। तो ये आ जाएगा हमारे पास 150 किलो न्यूटन। तो ये हमारे पास आ गया पहली इक्वेशन। अब हमें क्या करना होता है, जो सेकंड स्टेप हमारे पास होता है, सेकंड स्टेप मतलब इसी स्टेप में सपोर्ट रिएक्शन में ही जो दूसरा स्टेप हमारे पास होता है वो हम क्या करते हैं, हम मोमेंट एट या इस सपोर्ट पे लगाएँगे या इस सपोर्ट पे लगाएँगे, जिस भी सपोर्ट, जो भी सपोर्ट आपको अच्छा लगे तो उस पे हमें मोमेंट लगाना होता है। Summation of moment at A is equal to zero, हम लगाएँगे summation of moment at A is equal to zero, मतलब जितने भी मोमेंट्स सपोर्ट ए पर लग रहे हैं उनका हम समेशन करेंगे ज़ीरो के इक्वल, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंडीशन में हमारे पास यही होता है, vertical force is equal to zero, horizontal force is equal to zero और moment is equal to zero, summation of moment is equal to zero. अब अगर हम मोमेंट लगाएँगे पॉइंट ए पर, पॉइंट ए के थ्रू आर ए और एच ए जो है वो पास कर रहे हैं, मतलब कि इनका जो है परपेंडिकुलर डिस्टेंस कोई नहीं है इसके रेस्पेक्ट में, तो ये वाले फोर्स, ये वाले इनका मोमेंट ज़ीरो होगा। अब हमें देखना है कि मोमेंट कहाँ कहाँ से लगेगा। आर डी की वजह से मोमेंट लगेगा और ये लगेगा हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज। हम एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव लेंगे और क्लॉकवाइज नेगेटिव लेंगे। तो R D with respect to A ये ऐसे मोड़ने की कोशिश करेगा, ऐसे मोड़ने की कोशिश करेगा, तो एंटी क्लॉकवाइज होगा तो हम पॉजिटिव लेंगे। मतलब कि R D into perpendicular distance कितना है आर ए से, मतलब कि ए पॉइंट से, क्योंकि हम moment with respect to A ले रहे हैं, तो आर डी यहाँ पर लग रहा है, एंटी क्लॉकवाइज लग रहा है तो पॉजिटिव लेंगे, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है यहाँ से यहाँ तक, तो वो है दो मीटर और दो मीटर हो गया चार मीटर। तो ये आ गया moment due to R D with respect to A. अब हमें क्या देखना है, अब जो भी लोड लग रहा है, जो भी लोड, ये लोड भी क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा, ये भी क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा और ये भी क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा। एंटी क्लॉकवाइज अगर हमने पॉजिटिव ले लिया तो क्लॉकवाइज हम नेगेटिव लेंगे। अब हमें देखना है, हम यहाँ से लोड को देखेंगे। 50 किलो न्यूटन का लोड जो है, अगर हम ऐसे देखेंगे 50 किलो न्यूटन का लोड, ये जो ट्रायंगल है ये हमारे पास, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो ये वाला लोड जो है ये सेंटर पे लगेगा। अगर हम यहाँ पर देखेंगे ये सेंटर पे लगेगा, तो हमें माइनस आ जाएगा। 50 किलो न्यूटन का लोड लग रहा है क्योंकि क्लॉकवाइज लग रहा है, तो 50 इंटू आर ए से हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखना है, ये बीच में लगेगा तो ये दो जो है इनमें से एक और ये दो, दो और एक तीन, परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है ए से हमारे पास तीन होगा, 50 इंटू थ्री।
अब ये वाला भी क्लॉकवाइज ही लग रहा है 60 किलो न्यूटन का तो 60 minus sixty into perpendicular distance from A हमें लेना है तो 60 कितना दूरी से दूरी पे लग रहा है ए से तो वो दो की दूरी पे लग रहा है। ये आपको याद रखना है, मोमेंट एट ए हम ज़ीरो कर रहे हैं तो हमें ए से परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखना है कि लोड कितने दूरी पे लग रहा है। अब ये वाला 40 है, ये वाला भी क्लॉकवाइज ही लग रहा है तो ये भी नेगेटिव लेंगे और कितनी दूरी पे लगेगा, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है फिर से, आइसोसेलेस ट्रायंगल का जो कोना है ये यहाँ पर आ जाएगा सेंटर में, तो 40 किलो न्यूटन यहाँ पर लगेगा बीच में, ये दो मीटर है तो मतलब कहाँ पर लगेगा, कितनी दूरी पर लगेगा ए से, वो एक मीटर की दूरी पे लगेगा, तो minus forty into one is equal to zero, summation of A moment at A is equal to zero. तो अब हमने क्या किया, फोर इंटू आर डी हो गया four R D minus fifty into three कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा डेढ़ सौ माइनस सिक्सटी इंटू टू कितना आ जाएगा, one twenty minus forty one forty आ जाएगा इक्वल टू ज़ीरो। मतलब फोर आर डी हमारे पास निकल के आ जाएगा। इनको ऐड करेंगे क्योंकि ये नेगेटिव में है सारे, तो ये आ जाएगा, ये और ये आ जाएगा 160, 160 और 150 आ जाएगा minus three hundred ten is equal to zero. अगर हम इसको इस साइड लेके जाएँगे तो ये आ जाएगा four R D is equal to three hundred ten और हमारे पास आर डी क्या निकल के आ जाएगा three hundred ten divide by four. अब हम कैलकुलेट करेंगे three one zero divide by four हमारे पास निकल के आ जाएगा सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव। ये हमारे पास निकल के आ गया सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव। अब हमारे पास ये वाली इक्वेशन अभी पड़ी है R A plus R D one fifty के इक्वल है, तो इसमें हम आर डी की वैल्यू रखेंगे क्योंकि आर डी की वैल्यू हमारे पास सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव आ गई है, तो आर डी की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे तो हमारे पास R A plus R D की जगह लिखेंगे seventy seven point five is equal to one fifty, तो आर ए हमारे पास निकल के आ जाएगा one fifty minus seventy seven point five. तो ये हम करेंगे one fifty minus seventy seven point five, तो ये आ गया हमारे पास R A equal to seventy two point five. तो अब हमारे पास रिएक्शन ए और रिएक्शन डी निकल गया। तो ऐसे हम सपोर्ट रिएक्शन फाइंड आउट करते हैं। अब हम देखते हैं आगे, आगे हम एक एक जॉइंट को एक एक बार लेके चलेंगे तो हम जॉइंट्स भी देखेंगे कि जॉइंट से हम मेंबर्स में जो फोर्सेस लग रहे हैं वो कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों अभी तक हमने निकाला है, हमने रिएक्शन एट ए 72.5 निकाला है और reaction at D, reaction at A 72.5 और रिएक्शन एट डी जो हमारे पास है वो 77.5 है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे रिएक्शन एट डी जो हमारे पास है वो है 77.5, 77.5 और रिएक्शन एट ए जो है वो 72.5 के इक्वल है, वो है 72.5। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, अब हमें एक एक जॉइंट को लेना है और एक एक जॉइंट सॉल्व करना है और फोर्सेस इन मेंबर्स निकालने हैं। तो यहाँ पर ये मेंबर हमारा है ए बी मेंबर, तो इसमें फोर्स होगा ए एफ ए बी, ये ए ई मेंबर है तो फोर्स ए ई, ऐसे ही एफ ये बी ई मेंबर है तो एफ बी ई, ऐसे ही ये बी सी मेंबर है तो एफ बी सी यहाँ पर लिखेंगे, ये डी सी मेंबर है या सी डी तो एफ सी डी लिखेंगे, और ये जो मेंबर है ये डी ई है तो एफ डी ई मेंबर इसको लिखेंगे। अब हमें क्या करना है, अब हमें एक एक जॉइंट लेना है। तो हम कहाँ से शुरू करेंगे, हम शुरू करेंगे ए से। तो ए पे हमारे पास एक तो ये रिएक्शन लग रही है और ये दो मेंबर्स है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूँ पॉइंट ए की, ये है ए पॉइंट, यहाँ पर रिएक्शन ऐसे लग रही है, रिएक्शन है 72.5, reaction is equal to 72.5, और इस डायरेक्शन में A E F A E force in member A E, और ऐसे ही एफ ए बी जो है, एफ ए बी लग रहा है हमें 60 डिग्री पे, एफ ए बी जो है ये 60 डिग्री पे लग रहा है, एफ ए बी 60 डिग्री पे लग रहा है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर बंदे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें क्या करना है। हम जो भी मेंबर ले लेंगे, डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट तरीके से किया हुआ है, लेकिन मैं आपको आसान तरीका सिखाऊंगा जिससे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। वीडियो थोड़ी लंबी बन जाएगी, लेकिन आपको जो है पूरी वीडियो देखनी है, तो उसके बाद आप कोई भी क्वेश्चन जो है वो खुद से सॉल्व कर पाओगे। तो हम जो जिस भी मेंबर का हम ले रहे हैं उसकी डायरेक्शन हम बाहर की तरफ रखेंगे। जो भी मेंबर है हमारे पास उसकी डायरेक्शन हम बाहर की तरफ रखेंगे, मतलब कि हम मानेंगे कि उसकी जो है वो टेंशन लग रहा है उस पर। अब अगर मेंबर का वैल्यू जो है वो पॉजिटिव में आ गया, मतलब कि उसका जो है फोर्स वो अंदर की तरफ लग रहा होगा, तो वो हम अगर नेगेटिव आ गया तो कंप्रेसिव होगा, अगर बाहर की तरफ लग रहा है, अगर पॉजिटिव आ गया तो वो जो है हमारे पास टेंसाइल है। तो मैं आपको यहाँ पर एक दिखाऊंगा, अब देखिए ये 60 डिग्री है यहाँ पर, क्योंकि ये जो है 60 डिग्री पे लग रहा है। अब हमें क्या करना है, हमें पहले इस फोर्स को जो है वो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करना है। तो अगर हम कंपोनेंट्स में करेंगे तो जिस साइड से एंगल होगा तो वो होगा एफ ए बी को हम F A B cos theta इस साइड से लगेगा और इस डायरेक्शन में F A B sine theta लगेगा। अब हमें क्या करना है, अब हमें summation of vertical forces is equal to zero करना है। वर्टिकल में दो फोर्सेस लग रहे हैं और एक ही डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो हम लिखेंगे R A plus F A B is equal to zero, F A B sine theta is equal to zero, क्योंकि यही दो फोर्सेस जो है ऊपर की तरफ लग रहे हैं। तो हम करेंगे R A plus F A B sine theta, theta लेकिन यहाँ पर 60 डिग्री है, ये एंगल 60 डिग्री है, तो sine 60 is equal to zero, क्योंकि ऊपर की तरफ दो ही फोर्सेस लग रही है और वो एक ही डायरेक्शन में लग रही है, इसीलिए हम एक ही साइड से लिखेंगे। तो अब हमारे पास आर ए जो है, आर ए पता है हमें 72.5, तो यहाँ पर लिखेंगे 72.5 is equal to F A B sine theta, F A B plus F A B क्या है हमारे पास, एफ ए बी हमें निकालना है और साइन 60 आ गया, sine 60 is equal to zero. तो हमें एफ ए बी चाहिए, F A B sine theta sine 60 हमारे पास आ जाएगा, ये इस साइड लेके जाएँगे तो माइनस में आ जाएगा 72.5, तो एफ ए बी हमारे पास आ जाएगा minus seventy two point five divide by sine of 60 degree. तो यहाँ पर हम निकालेंगे 72.5 divide by sine of 60 degree, तो ये हमारे पास आ गया 83.715। तो ये आ गया एफ ए बी हमारे पास 83.715, लेकिन यहाँ पर नेगेटिव है तो ये हम नेगेटिव लिखेंगे। अब अगर फोर्स की वैल्यू नेगेटिव में आ गई तो हम लिखेंगे ये कंप्रेसिव फोर्स है। अगर आप बाहर की तरफ डायरेक्शन ले रहे हो, फिर अगर फोर्स की वैल्यू जो है नेगेटिव में आती है तो हम कंप्रेसिव उसे कंसिडर करते हैं। अब नेक्स्ट जाते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, नेक्स्ट हमें horizontal forces, summation of horizontal forces is equal to zero, ये हर एक जॉइंट पे हमें करना है। अब देखो हॉरिजॉन्टल में एफ ए ई लग रहा है और F A B cos theta लग रहा है, एक तो इसका component F A B cos theta और एफ ए ई जो अपना मेंबर है, तो हम लिखेंगे एफ ए ई भी इसी डायरेक्शन में लग रहा है, F A B cos theta भी इसी डायरेक्शन में लग रहा है, तो प्लस लिखेंगे F A B cos 60 degree, क्योंकि एंगल 60 डिग्री है, is equal to zero.
एफ़ ए ई हमारे पास आ जाएगा प्लस एफ़ ए बी की वैल्यू हमें पता है minus eighty three point seven one five तो हम लिखेंगे minus eighty three point seven one five into cos of sixty degree is equal to zero. ये माइनस में आ जाएगा, अगर इस साइड लेके जाएँगे तो पॉजिटिव में आ जाएगा, एफ़ ए ई आ जाएगा हमारे पास eighty three point seven one five cos of sixty degree. तो यहाँ पर मेरे पास लिखा हुआ है eighty three point seven one five into करूँगा मैं cos sixty degree, cos of sixty degree, तो ये आ गया मेरे पास 41.85। तो एफ़ ए ई की वैल्यू जो है 41.85 आ गई, लेकिन ये पॉजिटिव वैल्यू आ गई क्योंकि पॉजिटिव है, तो ये जो है किलो न्यूटन में आप लेना है इसको, ये जो है ये पॉजिटिव वैल्यू आ गई तो ये टेंसाइल होगी, तो ये फोर्स जो है वो टेंसाइल फोर्स है। नेक्स्ट, अब क्या हमने ए जॉइंट पे हमने सारे फोर्सेस निकाल दिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम जॉइंट डी ले लेंगे, जॉइंट डी पे निकालेंगे। जॉइंट डी आप देख सकते हैं, ये है हमारे पास जॉइंट डी। जॉइंट डी पे हमारे पास रिएक्शन डी लग रहा है, आर डी, आर डी, और इस साइड से जो फोर्स है हम डायरेक्शन बाहर की तरफ लेंगे, जो भी हम मेंबर फोर्सेस है उनकी डायरेक्शन हम बाहर की तरफ ले लेंगे। और यहाँ पर डी ई लग रहा है तो एफ डी ई नाम रखेंगे, और ये जो है एफ सी डी है तो एफ सी डी जो है वो हमारे पास 60 डिग्री पे लगेगा। अब हमें क्या करता है, करना है, अब हमें ऐसे ही फोर्सेस को जो इंक्लाइंड फोर्सेस है उनको रिजॉल्व करना है। जब हम रिजॉल्व करेंगे तो इस डायरेक्शन में जो है F C D cos theta लगेगा, F C D cos theta लगेगा इस डायरेक्शन में, और इस डायरेक्शन में जो है F C D sine theta लगेगा। रेजोल्यूशन आपको पता ही होगा वैसे। अब हम क्या करेंगे, फिर से हम वही फार्मूला लगाएँगे, summation of vertical forces is equal to zero. Vertical में दो फोर्सेस लग रही है, आर डी लग रही है और F C D sine theta लग रही है, एक ही डायरेक्शन में लग रही है तो एक साइड से लिखेंगे R D plus F C D sine theta is equal to zero. Sine theta यहाँ पर 60 डिग्री है तो साइन 60 मैं लिखूंगा। आर डी हमारे पास दिया हुआ है, आर डी हमने पहले ही निकाला है, आर डी की वैल्यू 77.5 है तो हम यहाँ पर लिखेंगे 77.5 plus F C D Sine 60 degree is equal to zero तो F C D sine sixty हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा? ये आ जाएगा 77.5 अब ऐसे ही एफ़ सी डी की वैल्यू जो आ जाएगी, वो आ जाएगी 77.5 divide by sine of theta. Theta हमारे पास लेकिन 60 डिग्री है तो साइन 60 करेंगे। लेकिन ये जो है, ये जब हम इस साइड लेके जाएँगे तो ये नेगेटिव में आ जाएगा और एफ़ सी डी की वैल्यू जो हमारे पास आ जाएगी 77.5 77.5 डिवाइड बाय साइन 60 तो हमने निकाल, निकाला यहाँ पर, ये माइनस में आ जाएगी 89.48 किलो न्यूटन। तो इतना किलो न्यूटन जो है वो force in member C D आ जाएगा। Force in member C D जो है वो हमारे पास निकल के आ जाएगा 89.48 लेकिन माइनस में है तो माइनस के लिए मैंने आपको बताया है कंप्रेसिव होगी, कंप्रेसिव फोर्स। नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाते हैं, अब हम हॉरिजॉन्टल फोर्स को इक्वल करेंगे ज़ीरो के, तो summation of horizontal forces equal to zero. अब देखो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल में दो ही फोर्सेस लग रही है, एक तो एफ़ डी ई लग रहा है अपने मेंबर का और F C D cos theta लग रहा है। F D E plus F C D cos theta is equal to zero. अब देखिए F D E plus F C D cos theta. अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारे पास हमारे पास जो है, हमने एफ़ सी डी की वैल्यू निकाली हुई है। एफ़ सी डी की वैल्यू जो है हमारे पास एफ़ डी ई प्लस ये माइनस में आ जाएगा minus eighty nine point four eight into cos theta. Cos theta हमारे पास कॉस सिक्सटी आ जाएगा इज इक्वल टू ज़ीरो. ये नेगेटिव में आ गया, जब हम इस साइड लेके जाएँगे तो ये पॉजिटिव में आ जाएगा। F D E is equal to eighty nine point four eight cos of sixty degree आ जाएगा। तो एफ़ डी ई जो है फाइनली हमारे पास 89.48 लिखा हुआ है into cos of 60 degree जो है हमारे पास 44.74 निकल के आ जाएगा, 44.74 किलो न्यूटन निकल के आ जाएगा। लेकिन ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव मतलब कि टेंसाइल है, पॉजिटिव हमेशा टेंसाइल होता है और नेगेटिव हमेशा कंप्रेसिव फोर्स होता है। अगर आप डायरेक्शन बाहर की तरफ़ ले रहे हो, ये कि, लेकिन ये आप, ये चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर आप डायरेक्शन बाहर की तरफ़ ले रहे हो तो फिर जो है नेगेटिव अगर वैल्यू आ गई तो वो कंप्रेसिव होती है और पॉजिटिव अगर वैल्यू आ गई तो वो टेंसाइल होती है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, दो जॉइंट हमने कर लिए, अभी हमें ये जॉइंट और ये जॉइंट पे हमने सारे फोर्सेस निकाल लिए। अब हमें इस जॉइंट, इस जॉइंट और इस जॉइंट पे फोर्सेस निकालने हैं।
तो गाइस आप पूरी वीडियो देखिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि चक्कर क्या है। अब हमने ये निकाल लिया, अब हम नेक्स्ट शीट पे निकालेंगे। फ्री बॉडी डायग्राम अब अब हम पॉइंट बी के लिए रखेंगे। पॉइंट बी ये है हमारा पॉइंट बी तो इस पे एक तो वर्टिकली फोर्टी किलो न्यूटन का फोर्स लग रहा है और यहाँ से दो मेंबर आ रहे हैं F B E F B E और एफ़ ए बी और एफ़ ए बी लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ट्रायंगल जो है, ट्रायंगल में सम ऑफ़ एंगल तो आपको पता ही होगा, वो 180 के इक्वल होता है। ये 60 है, ये 60 है तो ये कितना होगा? ये भी 60 होगा। 60 60 120 120 60 हो गया 180 हमारे पास। तो ये जो एंगल है यहाँ पर, ये पूरा एंगल ये 60 के इक्वल होगा। अगर हम इन फोर्सेस को रिजॉल्व करेंगे, इन फोर्सेस को रिजॉल्व करेंगे तो इस डायरेक्शन में जो है दो फोर्सेस आ जाएगा। ये 30 डिग्री है और ये भी 30 डिग्री है, क्योंकि फुल एंगल जो है वो हमारे पास 60 डिग्री था, ये 30 होगा, ये 30 होगा। अब हमें क्या करना है, अब हम, हमें इन दो फोर्सेस को रिजॉल्व करना पड़ेगा। एफ़ बी ई का जो कंपोनेंट इस साइड में आ जाएगा वो आ जाएगा F B E cos theta, और एफ़ ए बी का जो कंपोनेंट वर्टिकल डायरेक्शन में नीचे की तरफ़ आ जाएगा वो आ जाएगा F A B cos theta, और इस डायरेक्शन में जो आ जाएगा हमारे पास वो आ जाएगा F B E sine theta, F B E sine theta, और इस डायरेक्शन में आ जाएगा F A B sine theta, F A B sine theta. तो अब हमें क्या करना है, अब हमें फोर्सेस को रिजॉल्व करना है। रिजॉल्व करने के लिए जो है हम summation of vertical force zero करेंगे। वर्टिकल में कितने फोर्सेस लग रहे हैं, 40 किलो न्यूटन नीचे की तरफ लग रहा है, और F B E cos theta भी नीचे की तरफ लग रहा है, और F A B cos theta भी नीचे की तरफ लग रहा है। तो मतलब एक ही डायरेक्शन में लग रहा है, तो सब पॉजिटिव लेंगे हम। 40 plus F B E cos theta, theta 30 degree है, cos 30 degree plus F A B भी नीचे की तरफ लग रहा है तो प्लस ही लिखेंगे, plus F A B cos 30 degree है is equal to zero. अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है कि हमें 40 भी पता है और एफ़ बी ई की वैल्यू भी हमने निकाली हुई है पहले ही।
F A B sorry sorry F A B की वैल्यू हमने निकाली है। तो एफ़ ए बी की वैल्यू यहाँ पर हमने पीछे निकाली है minus eighty three point seven one five. तो यहाँ पर हम एफ़ ए बी की जगह minus eighty three point seven one five लिखेंगे। तो ये आ जाएगा forty plus F B E cos thirty, ये आ जाएगा माइनस, क्योंकि ये माइनस वैल्यू है, minus eighty three point seven one five cos of thirty degree is equal to zero. तो हम पहले कैलकुलेट करेंगे ये कितना आ जाएगा, eighty three point seven one five into cos thirty, eighty three, eighty three point seven one five into cos of thirty degree, cos of thirty degree. तो ये आ जाएगा हमारे पास seventy two point four nine four nine. तो ये वैल्यू जो है minus seventy two point four nine nine आ जाएगी ये वैल्यू। और एफ़ बी ई निकालना है हमें cos thirty degree plus forty is equal to zero. तो अब इन दो को कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा F B E cos theta cos thirty degree is equal to, इसमें से हम माइनस करेंगे फोर्टी को, फोर्टी जब माइनस करेंगे क्योंकि ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है तो माइनस हो जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी minus thirty two point four nine nine is equal to zero. अब इसको अपोजिट साइड लेके जाएँगे तो ये पॉजिटिव में आ जाएगा thirty two point four nine nine is equal to F B E cos of thirty degree. तो एफ़ बी ई की वैल्यू जो हमारे पास है वो निकल के आ जाएगी thirty two point four nine nine divide by cos of thirty degree. Thirty two point four nine nine divide करेंगे हम कॉस ऑफ थर्टी डिग्री, तो ये आ गया हमारे पास एफ़ बी ई की वैल्यू thirty seven point five two six. तो ये वैल्यू जो है ये पॉजिटिव में आ गई, तो ये जो है किलो न्यूटन ये टेंसाइल हो गई। अगर पॉजिटिव निकल के आती है तो हम टेंसाइल ले लेते हैं और अगर नेगेटिव निकल के आती है तो हम कंप्रेसिव लेके आते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है कि हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को हमने इक्वल करना है। यहाँ पर मैं एक बात भूल गया हूँ, एफ़ बी सी जो है, एफ़ बी सी अगर हम ये बी देखेंगे यहाँ पर एफ़ बी सी भी एक फोर्स लग रहा होगा अपना एफ़ बी सी। अब हमने क्या करना है, हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को इक्वल टू जीरो करना है। Summation of horizontal forces equal to zero करेंगे। तो अब हमें क्या देखना है, हॉरिजॉन्टल में कितने फोर्सेस लग रहे हैं। हॉरिजॉन्टल में दो फोर्सेस इस डायरेक्शन में लग रहे हैं और एक फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहे हैं। तो आपको जो है ईजीएस्ट वे है, अगर आप देख रहे हैं कि एक डायरेक्शन में दो फोर्सेस लग रहे हैं, एक डायरेक्शन वाले को एक साइड लिखेंगे इक्वल टू के और दूसरे वाले को दूसरे डायरेक्शन में लिखेंगे। मतलब कि F A B sine theta इस डायरेक्शन में लग रहा है तो हम लिखेंगे F A B sine theta को एक साइड से और ये एफ़ बी सी और F B E sine theta जो है दूसरी डायरेक्शन में लग रहे हैं तो इनको दूसरे साइड से लिखेंगे। F B C plus F B E sine theta. अब हमें क्या करना है? अब हमें देखना है कि हमारे पास क्या क्या वैल्यूज अवेलेबल है। तो अब हमारे पास एफ़ ए बी की वैल्यू शायद हमने निकाली है। एफ़ ए बी की वैल्यू हाँ एफ़ ए बी की वैल्यू हमारे पास minus eighty three point seven one five है। एफ़ ए बी की value minus eighty three eighty three point seven one five हमने निकाली है। और साइन थीटा यहाँ पर थर्टी डिग्री है तो sine thirty degree is equal to F B C F B C हमारा एफ़ बी सी है और एफ़ बी ई की वैल्यू भी हमने अभी निकाली है, वो पॉजिटिव में है thirty seven point five two six plus thirty seven point five two six और साइन थीटा की वैल्यू साइन थीटा हमारे पास थर्टी डिग्री है। तो अब हमें इन दो वैल्यू से हमारे पास एफ़ बी सी निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं देखूँगा eighty three point seven one five into sine thirty eighty three point seven one five into sine thirty तो ये आ जाएगा forty one point eight five forty one point eight five लेकिन ये जो है नेगेटिव है तो माइनस इसके साथ लिखेंगे तो एफ़ बी सी प्लस ये पॉजिटिव में है eighty three point five two six eighty three point five two six sine thirty sine of thirty हमारे पास forty one point seven six three आ गया। तो एफ़ बी सी अगर हमें निकालना है तो हमें इसको इस साइड लेके जाना जाना पड़ेगा। तो ये आ जाएगा minus forty one point eight five minus ये भी इस साइड से माइनस में ही आ जाएगा तो वो आ जाएगा forty one point seven six three. Forty one point eight five, forty one point seven six three. लेकिन दोनों नेगेटिव में आ जाएँगे तो पॉजिटिव प्लस में हो जाएगा ये तो forty one point seven three six, seven three six. इसकी वैल्यू जो है वो आ गई हमारे पास एफ़ बी सी की value eighty three point four nine nine. F B C की वैल्यू हमारे पास eighty three point four nine nine आ जाएगी, लेकिन ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये वैल्यू भी नेगेटिव आ जाएगी, तो ये जो है कंप्रेसिव फोर्स होगा, क्योंकि हमने पहले ही रखा है नेगेटिव आ जाएगा तो कंप्रेसिव और पॉजिटिव आ जाएगा तो हमारे पास टेंसाइल निकल के आ जाएगा। तो अब हमने क्या किया, हमने जो है बी को भी रिजॉल्व कर दिया, बी के पास भी जो भी फोर्सेस है वो हमने सॉल्व कर दी है। अब हमें नेक्स्ट है, अब हमें सी को जो है जॉइंट सी को लेना है। Take joint C, take joint C. Joint C को जब हम लिखेंगे तो यहाँ पर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा। पहले ही 50 किलो न्यूटन फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है और यहाँ पर आप फिर से देखेंगे ये जो है ये 60 डिग्री है, ये 60 डिग्री है, तो ये एंगल भी 60 डिग्री होगा। तो अब अब ये हमारे पास एफ सी डी है फोर्स और ये मेंबर जो हमारे पास है F C E, F C E, F C E member है और ये जो है 30 डिग्री होगा और ये भी 30 डिग्री होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एफ बी सी जो है, एफ बी सी मेंबर इस साइड से जा रहा है, तो एफ बी सी हम इस साइड से लेके जाएंगे। आपको मैंने पहले ही बता दिया है जो भी मेंबर है उसका जो है आपको फोर्स पहले कंसिडर करना है बाहर की तरफ है, फिर अगर नेगेटिव वैल्यू आ गई तो कंप्रेसिव, अगर पॉजिटिव वैल्यू आ गई तो टेंसाइल। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हमें रिजॉल्व करना है फोर्सेस को। रिजॉल्व फोर्सेस को करेंगे, F C E inclined force है, F C D inclined force है, तो अब हमें रिजॉल्व करना है। एफ सी डी को रिजॉल्व करेंगे तो इस साइड से आ जाएगा F C D cos theta cos thirty degree और इस साइड से आ जाएगा F C D sine thirty degree. अब अगर हम एफ सी ई को रिजॉल्व करेंगे तो इस साइड से आ जाएगा F C E cos of thirty degree, जिस साइड से एंगल होता है उसी साइड से कॉस आता है, और इस डायरेक्शन में आ जाएगा F C E sine, F C E sine of thirty degree, sine of thirty degree. तो अब हमें क्या करना है, अब हमें फोर्सेस को रिजॉल्व करना है। तो हम करेंगे summation of vertical forces is equal to zero. Vertical में आप देख सकते हैं दो फोर्सेस नीचे की तरफ लग रहे हैं और ये भी नीचे की तरफ ही लग रहा है, तो हम एक साइड से लिखेंगे F C D cos theta thirty degree plus F C E cos of thirty degree plus fifty kilo newton भी नीचे की तरफ ही लग रहा है, तो तीनों फोर्सेस नीचे की तरफ लग रहे हैं, is equal to zero करेंगे। अब हमें देखना है कि हम कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो एफ सी डी हमने शायद निकाला हुआ है पहले, एफ सी डी हमने निकाला हुआ है पहले। एफ सी डी की वैल्यू हमारे पास eighty nine minus eighty nine point four eight है, तो एफ सी डी की वैल्यू यहाँ पर लिखेंगे eighty nine point four eight cos of thirty degree plus F C E. F C E आप देख सकते हैं, एफ सी ई हमने निकाला है कहीं पे, शायद नहीं निकाला है। एफ सी ई हमें निकालना है, हाँ एफ सी ई निकालना है cos thirty degree plus Fifty is equal to zero. अब हमें इसको करना है eighty nine point four eight minus eighty nine point four eight cos thirty, eighty nine point four eight cos of thirty degree, तो ये आ जाएगा seventy seven point four nine plus F C E cos of thirty degree, cos of thirty degree हम फिलहाल ऐसे ही लिखेंगे, प्लस ये आ जाएगा फिफ्टी, लेकिन ये वैल्यू जो है ये नेगेटिव में आ जाएगी, तो हम करेंगे ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है तो माइनस करेंगे इसको, माइनस फिफ्टी करेंगे तो हमारे पास twenty seven point four nine आ जाएगा, मतलब कि minus twenty seven point four nine आ जाएगा, क्योंकि हमारे पास नेगेटिव जो है वो लार्जर वैल्यू के साथ है। Plus F C E cos thirty degree is equal to zero के इक्वल आ जाएगा, तो F C E cos theta हमारे पास आ जाएगा, या अगर इस साइड लेके जाएंगे तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव आ जाएगी twenty seven point four nine, और एफ सी ई की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी twenty seven point four nine divide by cos of thirty degree. तो twenty seven point four nine divide by करेंगे कॉस ऑफ थर्टी डिग्री, हमारे पास thirty one point seven four के इक्वल आ जाएगा। एफ सी ई की वैल्यू जो है हमारे पास thirty one point seven four के इक्वल आ जाएगी, लेकिन ये जो वैल्यू है ये पॉजिटिव में आ जाएगी, तो पॉजिटिव हमारे पास हमेशा टेंसाइल ही होता है। तो अब हमने एफ सी ई की वैल्यू निकाल ली है। यहाँ पर हम समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस भी इक्वल करेंगे ज़ीरो के, लेकिन हमने पहले ही एफ सी डी भी निकाला हुआ है और एफ बी सी भी हमने पहले ही निकाला है, एफ सी डी भी हमने निकाला है और एफ बी सी भी हमने निकाला है, तो इसको निकालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक बार हमने निकाला हुआ है। जॉइंट ई जो है हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले ही जो है सब फोर्सेस निकाल लिए हैं। तो हमने फोर्सेस की वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर हम लिखेंगे फोर्सेस की वैल्यू। तो हमने पहले ही जॉइंट ए सॉल्व किया था, पहले ही हमने जॉइंट ए सॉल्व किया था, तो वहाँ पर हमने एफ ए बी की वैल्यू निकाली थी और एफ ए ई की वैल्यू निकाली थी। ए हमारा पा, हमारे पास ये जॉइंट है, यहाँ पर पहले ही आपको रिएक्शन मैं बता दूं, रिएक्शन एट ए हमारे पास आ गई थी पहले ही, रिएक्शन एट ए 72.5, 72.5 आ गई थी, और रिएक्शन एट डी जो हमारे पास है वो आ गई थी हमारे पास 77.5, 77.5। अब हमें नेक्स्ट वैल्यू जो है जॉइंट ए पे हमने निकाली है F A B negative times और एफ ए बी और ए ई निकाला है। F A B, F A B हमारे पास ये फोर्स है जिसकी वैल्यू हमने निकाली है minus eighty three point seven one five. Minus का मतलब कि कंप्रेसिव, हम साथ में लिखेंगे सी हो गया कंप्रेसिव फोर्स। और एफ ए ई की वैल्यू हमने हमने निकाली है। एफ ए ई ये वाला मेंबर है, F A E, F A E member ये है, तो इसकी वैल्यू हमारे पास 41.85 आ गई, 41.85 किलो न्यूटन। लेकिन ये पॉजिटिव में आ गई तो टेंसाइल हम लिखेंगे इसको। नेक्स्ट हमने जॉइंट डी पे निकाला था, जॉइंट डी, जॉइंट डी पे हमने एफ सी डी निकाला है, तो एफ सी डी की फोर्स जो है वो आ गई हमारे पास minus eighty nine point four eight kilo newton. Minus का मतलब कि ये कंप्रेसिव है। और एफ डी ई की वैल्यू जो है हमने निकाली है, एफ डी ई की वैल्यू हमने निकाली थी, वो निकाली थी 44.74, लेकिन ये पॉजिटिव में आ गई थी। पॉजिटिव में आपको बताया था मैंने वो टेंसाइल होती है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमने निकाला था जॉइंट सी पे। जॉइंट सी हमारा है ये वाला जॉइंट, तो इस पे हमने वैल्यूज निकाले थे। इस पे हमने एक वैल्यू निकाला था F C E, C E की वैल्यू हमारे पास 31.74। F C E, F C E जो है ये वाला मेंबर है, तो एफ सी ई की वैल्यू हमने यहाँ पर निकाली थी। एफ सी ई की वैल्यू हमारे पास आ गई थी 31.74 किलो न्यूटन, लेकिन ये पॉजिटिव में आ गई थी, तो पॉजिटिव वैल्यू हमेशा पता है हमें वो टेंसाइल फोर्स होती है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमने जो है जॉइंट बी सॉल्व किया था, जॉइंट बी सॉल्व किया था, उस पर हमने बी ई और बी सी की वैल्यूज निकाली थी। तो F B E, F B E, B E हमारा ये है, तो एफ बी ई जो है इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई थी 37.526 kilo newton, 37.526 kilo newton. तो ये हमारे पास जो है पॉजिटिव है, पॉजिटिव मतलब टेंसाइल। और एफ बी सी की वैल्यू भी हमने निकाली थी, एफ बी सी की वैल्यू, बी सी की वैल्यू हमारे पास आ गई थी minus eighty three point, minus eighty three point four nine nine, minus eighty three point four nine nine kilo newton, kilo newton. लेकिन ये नेगेटिव में आ गई थी, तो हमारे पास ये वैल्यू जो है वो कंप्रेसिव है। तो दोस्तों इसमें हमने सब फोर्सेस निकाल दिए हैं, सब मेंबर्स में फोर्सेस निकाल लिए हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel civil engineer FBH को और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए। Thank you दोस्तों, thank you for watching the video.